दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे इस नए वीडियो पर। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हमारे सामने एक Automatic Voltage Stabilizer रखा हुआ है, जो कि livguard कंपनी का voltage stabilizer है। एसी पर इस्तेमाल होने वाला voltage stabilizer है। तो आज की वीडियो में हम आपको इस स्टेबलाइज़र को रिपेयर करके बताएंगे और आपको वो टेक्निक बताएंगे जिस तरह से आप किसी भी Automatic Voltage Stabilizer को रिपेयर कर सकते हैं, भले ही वो ब्रांडेड हो या फिर लोकल मेड हो, यानी कि Microtek, luminous या किसी भी कंपनी का हो, आप उसे आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। बस आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो आप पूरा देखें और वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, ये स्टेबलाइज़र अंदर से कुछ ऐसा दिखाई पड़ता है। आपको बताते हैं कि इसमें सर्किट वगैरह कौन सा यूज़ किया गया है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर ये सर्किट रिपेयर ना हो पाए, क्योंकि बहुत सारे सर्किट ऐसे होते हैं जो रिपेयर में काफ़ी टाइम ले लेते हैं और रिपेयर के बाद वो मज़ा भी नहीं आता है। चलिए पहले आपको दिखा देते हैं कि इसमें सर्किट कौन सा यूज़ किया गया है। इस स्टेबलाइज़र के सर्किट को अच्छे से देख लीजिए। देख लीजिए इसमें कितने सारे कनेक्शंस कर रखे हैं और ये कितने सारे इसमें जैक वगैरह दे रखे हैं। अब हम इस सर्किट को बिल्कुल ही हटा देंगे। इसकी जगह पर हम अपना माइक्रो कंट्रोलर सर्किट लगा देंगे जो कि digital display के साथ में आता है। क्योंकि हम इसे रिपेयर इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि पहले भी कई बार रिपेयर हो चुका है और उसमें लगातार फॉल्ट आता ही रहता है, कस्टमर भी परेशान होता है और फिर हमें भी दिक्कत होती है, तो हम इसे हटा देंगे। देखिए हमने सारे, इसके सारे कनेक्शंस हटा दिए हैं, सारे कनेक्शंस खोल दिए हैं। अब इसे हटाकर हम आपको दिखाते हैं कि हम इसमें कौन सा सर्किट लगाने वाले हैं। हम इसमें लगाएंगे माइक्रो कंट्रोलर सर्किट जो कि digital display के साथ में आता है। ये सर्किट देख लीजिए, बहुत ही ईजी सर्किट है और लगाने में बहुत ही आसान है। इसमें देखिए digital display इसके साथ में दे रखा है। इसके डिस्प्ले का बेनिफिट ये है कि हम इसे बहत्तर एम एम के मीटर के तौर पर भी यूज़ कर सकते हैं और फिर इसे निकाल कर हम एज ए डिस्प्ले भी यूज़ कर सकते हैं। आपको इसे खोल कर भी बताएंगे कि हम कैसे डिस्प्ले के तौर पर कैसे यूज़ कर सकते हैं और सारे कनेक्शंस वगैरह किस तरह से इसके कनेक्शंस करने हैं। बहुत ही आसान कनेक्शन है और बहुत ईजी सर्किट है। इसे कनेक्शन समझ लीजिए। देखिए स्टार्टिंग में हमें पहले इसमें इनपुट सप्लाई देनी है और उसके बाद ये रिले के कॉमन का कनेक्शन आ जाएगा, फिर हमारा input two relay, input one relay, इसके बाद में हमारी आउटपुट रिले और लास्ट में हमारा टाइमर रिले का कनेक्शन होगा। बहुत ही आसान है। अब इस दूसरे जैक के कनेक्शंस भी समझ लीजिए। देखिए इसमें तीन वायर दे रखे हैं। पहला वायर ब्लैक कलर का है जो कि हमारा न्यूट्रल पर कनेक्ट हो जाएगा और न्यूट्रल के बाद हमारा जो वायर दे रखा है ये हमारा आउटपुट का वायर है। देखिए ब्राउन कलर का वायर है, ये हमारा आउटपुट रिले के पोल पर कनेक्ट होगा। और जो तीसरा वायर है रेड कलर का, ये हमारा इनपुट रिले के पोल पर कनेक्ट होगा। जब तक हम ये तीनों कनेक्शंस नहीं करेंगे हमारा सर्किट वर्क नहीं करेगा। ध्यान दीजिएगा, जब तक हम ये न्यूट्रल, इनपुट और आउटपुट के कनेक्शंस नहीं करेंगे हमारा सर्किट वर्क नहीं करेगा, इसलिए इसे लगाना बहुत ही ज़रूरी है। ये देखिए दोस्तों, हमने कनेक्शंस कर लिए हैं। अब आपको जैसे बताया था वैसे ही कनेक्शंस किए हैं। इसमें इनपुट सप्लाई हमने अभी नहीं दी, इसमें मेन ट्रांसफार्मर से इसमें सप्लाई दी जाएगी। देखिए इसमें कई सारी सप्लाई दे रखी है, हमें इसमें से निकाल कर केवल 22 वोल्ट या 24 वोल्ट की कोई सप्लाई इसमें देना होगी। कोई ट्रिगर ट्रांसफार्मर की इसमें ज़रूरत नहीं है। तो हम इसमें से एक सप्लाई निकाल लेंगे जो कि हमारे सर्किट के लिए सफिशेंट है, यानी 22 वोल्ट से लेकर 24 वोल्ट की कोई भी सप्लाई हम इसमें लगा लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने सारे कनेक्शंस कर लिए हैं, इनपुट सप्लाई इसमें दे दी है और जो हमारा डिस्प्ले है, डिस्प्ले का जैक भी किट में लगा लिया है। अब वक्त है इसे टेस्ट करने का, चेक करने का। देखते हैं हमारे सर्किट कैसा वर्क करता है। तो हम इसे Main line से कनेक्ट करेंगे। ये देखिए हमने Main line से इसे कनेक्ट किया। पहले 10 से लेकर 1 तक रीडिंग आएगी जो कि टाइमर की रीडिंग है, और जब तक ये रीडिंग चलेगी हमारा स्टेबलाइजर आउटपुट नहीं देगा। देखिए अब हमारा स्टेबलाइजर ऑन हुआ, पहले ये इनपुट वोल्टेज दिखा रहा है, इसके बाद देखिए ये आउटपुट वोल्टेज बताएगा। ये देखिए आउटपुट वोल्टेज ने बताना शुरू कर दिया है। अब हमें आउटपुट वोल्टेज की सेटिंग करनी है। सेटिंग बहुत ही आसान है। देखिए सबसे पहले हमें आउटपुट 250 वोल्ट तक लेकर जानी है। 250 वोल्ट पर आउटपुट ले आकर हमें प्रीसेट से बस इसे एक बार सेट करना है, बाकी सारे स्टेप्स इसके खुद ही सेट हो जाएंगे। बस हमें एक ही रिले से रिले एक बार ही सेट करना होती है और बार बार सेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एक ही बार में इसका हाई कट और बाकी सारे स्टेप्स सेट हो जाते हैं। देखिए आपको वो भी सेट करके बताते हैं। इसे हम 250 वोल्ट पर लेकर जाकर सेट करेंगे। देखिए ये प्रीसेट दे रखा है सेटिंग के लिए। रिले की जितनी भी सेटिंग्स हैं सब इसी प्रीसेट से होती हैं। 250 पर ले जाकर हम इसे कट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से स्टेबलाइजर हमारा बिल्कुल परफेक्ट वर्किंग कर रहा है। सारी सेटिंग्स इसकी कंप्लीट हो चुकी हैं, बहुत अच्छे तरीके से ये वर्क कर रहा है। डिस्प्ले पर आप देख सकते हैं वोल्टेज इसके जो ये दिखा रहा है। ये देखिए डिस्प्ले पर अच्छे से देख लीजिए। दोस्तों अब बारी है मीटर को डिस्प्ले के तौर पर यूज़ करने की, तो हम इसे कैबिनेट में से निकाल देंगे। बहुत ही आसान तरीका है निकालने का। इसे हम हल्का सा पुश करके बाहर निकाल लेंगे तो मीटर हमारा डिस्प्ले के तौर पर काम करना शुरू कर देगा। ये देखिए इसके अंदर दो पेच होते हैं, ये पेच हम खोल लेंगे। पेच खोलकर इसे हम स्टेबलाइजर की बॉडी में फिट कर देंगे। पुराना डिस्प्ले हटाकर हम ये डिस्प्ले लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से हम इसे बाहर निकाल लेंगे।